नमश्कार दोस्तों क्यासे हैं आप सब उमीद करते हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने परिवार के साथ बहुत खुश होंगे आज मैं आपको बताने वाली हूँ हमारे घर में, हमारे बात्रूम में या भाया जाने वाला नारील का तेल हमारे बच्चों को किस तरह से गोरा बना सकता है वैसे तो दोस्तों जो रंगत होती है वो भगवान की दिया से जिसको भी जैसी मिलती है बेहद खुबसूरत होती है और हमारे श्रीर में या फिर हमारे जनेटिक के वज़े से जो मैलरिन हमारी बॉर्ड़ी में आता है उसकी वज़े से रंग साफ या रंग टैन होता है तो वेल हम अपने tan body को किस तरह से निखार सकते हैं अपने बच्चों को गोरा बना सकते हैं आज मैं उसके बारे में बताऊंगी हम बात कर लेते हैं नारियल के तेल की दोस्तों दिन में कम से कम एक बार गुनगुने नारियल तेल से बच्चों की body की मसाज करने से उनकी सकिन में लचीला पनाता है और उनका blood circulation ठीक होता है तेल सकिन में गहराई में जाकर उसे हाइडरेट करने का काम करती है जिससे सकिन का रंग भी साफ होता है और दाग धबे भी कम होते हैं शरीर में काफी जाला आपको निकार मिलता है उसके इलावा दोस्तों आपको पता होगा अईरवेदा में भी ये कहा गया है कि हलका गुनगुना करके अगर तेल की मसाज करते हैं तो वो शरीर के लिए बेहर्द लाबदाइक होती है अब बात कर लेते हैं बेसन की दोस्तों एक चमच बेसन के अंदर अगर आप आदा चमच नालगल का तेल डालेंगे दूद डालके हलका पेस्ट बना कर उसकी अपने बच्चों की बाड़ी पे मसाज करते हैं तो शिशू की स्किन उनकी तवाच्छा बहुत जादा चमकदा और हल्दी भी रहती है बेसन चोटे छोटी कं अंदर आपके बच्चे की स्किन को निखमरने का रंगसाफ करने ने का ने करें अधू चलत चमकाने अगर आपका बच्चा दो 20 Saal का है ऑर 8 साल के तो आप उसकी मसाज कुछ इस तरह से कर सकते हैं अगर आपका बच्चा दो साल का है तो definitely कीजेगा क्योंकि बहुत सारे ममाज का question होता है कि उनके बच्चों के घुटने जो है चलना शुरू करते हैं बच्चे रिडना शुरू करते हैं तो उनके काले हो जाते हैं घुटने कोज कीजिए और बाद में बॉड़ी को मॉस्चुराइज करना मिल्कुल मत भूलेगा कोशिश करके जरूर देखें अगर आप अपने बच्चे को गोरा स्वस्त चाहते हैं मिलूंगी नए वीडियो में बाबाई